गुंजन एक बहुत ही गरीब परिवार की लड़की थी। उसकी माँ घरों में चौका बर्तन की काम करती थी। गुंजन का पिता राहुल को शराब पीने की गंदी आदत थी। राहुल शराब के नशे में धुत रहता था और कौशल्या को मारता पीटता रहता था। एक दिन बापू बापू माँ को मत मारो, माँ सारा दिन काम करती है और थकी हारी घर आती है। माँ को छोड़ दो बापू, माँ के पैरों में बहुत दर्द है, माँ को मत मारो। शाम
से हटती है या तू भी अपनी माँ के साथ मार खाएगी। दोनों माँ बेटी ने मेरी ज़िंदगी को खराब करके रखा हुआ है। से हट जाओ, अब जब तक बोतल मेरी अंदर नहीं जाएगी मेरा कलेजा ठंडा नहीं होगा।
गुंजन रोने लगती है और उसकी माँ कौशल्या उसको संभालते हुए खुद भी रोने लगती है। गुंजन मेरी बच्ची, तुम बिल्कुल भी मत रोना और इसके आगे तुम अपने पिताजी को कुछ भी मत बोलना, क्योंकि तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं अपने आप को कभी माफ़ भी नहीं कर पाती। मेरी बच्ची तुम चुप हो जाओ। माँ आपके ऊपर बाबूजी जब हाथ उठाते हैं ना, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। बाबूजी हमें बिल्कुल भी प्यार नहीं करते। गुंजन चुप हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं है मेरी बच्ची, सब ठीक हो जाएगा। गुंजन मैं तुम्हारे लिए रोटी बनाकर रखती हूँ। गुंजन एक नौ साल की मासूम बच्ची थी। उस मासूम बच्ची के ऊपर उसके पिताजी को हाथ उठाने में लज्जा भी नहीं लगती थी। कौशल्या के पाँव पर अब ज़्यादा दर्द आने लगा। एक दिन, माँ मैं आपके लिए पैसा कमाऊंगी और आपके लिए दवाई किनकर लाऊंगी। कैसे दवाई ला पाओगी मेरी बच्ची, अभी तो तुम बहुत छोटी हो, जब तुम पैसा कमाने लग जाओगी ना तो बहुत सारे पैसा कमाना। अच्छा सुन, अब मैं काम पर जा रही हूँ, तुम्हारे लिए रोटी बना कर रखी हूँ, वो तुम खा लेना। मैं भी अपनी माँ की मदद करना चाहती हूँ, मैं भी पैसा कमाना चाहती हूँ। माँ जब शाम को घर आएगी उस पैसे से मैं दवाई लेकर अपनी माँ के पैरों में लगाऊंगी। उनके पैरों में दवाई लगने के बाद आराम मिल जाएगा। और इसी बात से गुंजन घर से निकल जाती है। गुंजन एक दुकान पर जाती है और बोलती है, मुझे मेरी माँ की मदद करनी है, मुझे कोई काम मिलेगा। गुंजन बाजार में घूमती हुई सभी लोगों से काम मांगते हैं, लेकिन सभी लोग उनको मना कर देते हैं। तभी गुंजन का नज़र एक भिखारियन पर पड़ता है। सभी लोग उनको पैसा दे देकर जा रहा था। तभी गुंजन ने सोचा, अरे ये तो काम बहुत आसान है और पैसे भी मिल जाएंगे। तभी गुंजन उसके पास जाकर बैठ जाती है और लोगों ने उनको पैसा देकर जा रहा था। से शाम वहाँ भीख मांगती रहती है और सभी लोग उसको पैसा की सिक्का दे रहा था, लेकिन अचानक से एक बूढ़ा व्यक्ति आया और उसको पैसे के सिक्के दे रहा था कि उसका बटुआ उसके सामने गिर गया और गुंजन चिल्लाते रही, बाबूजी ये आपके बटुआ यहाँ गिर गया।
क्यों आवाज़ लगा रही हो, मैंने तो आपको पैसे भी दे दिए हैं।
बाबूजी आप मुझे जब पैसा दे रहे थे तभी आपका बटुआ यहाँ गिर गया था।
इतनी छोटी प्यारी बच्ची भीख मांग रही है और देखने में तो इसे बहुत ईमानदार भी लग रही है। बेटी, जरा इधर सुनना।
क्या हुआ बाबूजी? अरे
भीख मांगना तो अच्छी बात नहीं है। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम गुंजन है।
जब तुम बहुत बड़ी हो जाओगी ना तो बहुत पैसा कमा लेना। चलो, मैं तुम्हारे घर छोड़ देता हूँ। तुम्हारे घर कहाँ है? अब तूने मेरा बटुआ खोने से बचा लिया। अब मेरा भी तो कोई फर्ज बनता है ना, तुम्हें तुम्हारा घर छोड़ देता हूँ।
गुंजन उस बूढ़े व्यक्ति को लेकर अपने घर जा रही थी कि रास्ते पर देखा उसके बाबूजी ने अब उसकी माँ से रुपये लेकर गुस्से में जा रहा था। अचानक से उसके बाबूजी को चक्कर आ ये तो हमारे बाबूजी है। बाबूजी बाबूजी क्या हो गया आपको? माँ, बाबूजी को क्या हो गया है? बाबूजी, ये मेरे बाबू है, देखो ना मेरे बाबूजी को क्या हुआ है। और मानसी की आवाज़ सुनकर कौशल्या घर से दौड़ती हुई आती है और बोलती है, क्या हुआ आपको, क्या हुआ, आप बोलते क्यों नहीं? गुंजन के बाबू बोलते क्यों नहीं? गुंजन और उसकी माँ कौशल्या रोने लगती है। तभी गांव के कुछ लोग वहां आ गए और उस बूढ़े व्यक्ति ने बोला,
जल्दी से इसे उठाओ और हॉस्पिटल ले चलो।
सब लेकर गुंजन के पिताजी को हॉस्पिटल ले गए और वहाँ डॉक्टर ने चेकअप किया तो बोला,
देखिए, ये सब शराब पीने की वजह से हुआ है। अगर ये दोबारा शराब को हाथ भी लगाएगा तो इनके जान को खतरा है। ये शराब खाना बुरी आदत है। ये शराब की वजह से न जाने कितने लोग बर्बाद हो गए, कितने घर भी बर्बाद हो चुके।
आज आपकी वजह से हमारे पति की जान बच गई, मैंने आपको पहचाना भी नहीं।
गुंजन हमें बाजार में मिली थी, वो भीख मांग रही थी। उस मासूम को ये नहीं पता भीख मांगना क्या होता है। इस मासूम बच्ची की बात सुनकर मेरा दिल पिघल गया। गुंजन बेटी तो अपनी माँ के लिए भीख मांगने गई थी, तो पता नहीं भीख मांगना क्या होता है, ये तो पैसे कमाने के लिए गई थी।
राहुल को भी होश आ चुका था और वो बहुत शर्मिंदा हो चुका था।
मुझ जैसे आदमी को बचाया, मैंने तो परिवार को कोई खुशी नहीं दे सका। आज मेरी बच्ची भीख मांगने पर मजबूर हो गई। मैं कैसा बाप हूँ।
जब कौशल्या ने भीख मांगने की बात सुनी तो वो फूट फूट कर रोने लग गई। उस बूढ़े व्यक्ति ने बोला,
मेरा तो कपड़े का कारखाना है, तुम ठीक हो जाओ फिर मेरे कपड़े का कारखाना में काम करो, लेकिन मेरा एक शर्त है, तुम शराब बिल्कुल भी नहीं खाओगे। ठीक है, मैं शराब को हाथ भी नहीं लगाऊंगा। मैं अपने परिवार के लिए कमाऊंगा और खुशियां ला कर दूंगा।
और फिर राहुल काम पर चला गया और उसकी पत्नी और उसकी बेटी गुंजन उसको काम पर जाता हुआ देखकर बहुत खुश हो जाती है।